मैं हूँ आशिश अंजनुवा को स्वागत करता हूँ ट्रूगार इंडिया एक नई चैनल में और आज में बात करने वाला एक खास सेग्मेंट के बारे में जिसको थोड़ा बहुत नेगलेक्ट करतीया जा रहा है इंडिया मार्केट में पर उसको भी चैलेंज करने के लिए होंडा सिटी ने एक न्यू मॉडल लांच किया है अपना एक नियूर वर्जिन जो कि पहले जब आया था वो इस सेग्मेंट में एक पहली एक लौती कार थी जो कि एक सेग्मेंट में धमाल मचा चुकी थी उसके बाद बहुत सारी गाड़िया आई जैसे हिंड़ा बरना औ चलेंग लेंग लिए और चली इस वीडियो और इसके बारे में बात करेंगे तो इस वीडियो के आगे बात करेंगे सबसे पहले इस कार का एक overview जिसमें length है 4549 mm, wheelbase मिलेगा, आपको 2600 mm का, इसमें ground clearance होता है 165 mm का, इसमें 4 दरवाजे और 5 लोगों की बैठने की capacity है, और boot space मिलता है 506 liters का, और fuel tank capacity है 40 liters की, इसके अंदर आपको 2 engine option मिलते हैं, 1.5 liter petrol engine and 1.5 liter diesel engine, और petrol engine के अंदर आपको automatic version भी मिलता है, मगर diesel सिर्फ और सिर्फ manual के साथ आएगा, जिसके specifications आपको screen पर दिख रहे होंगे, इसके अंदर petrol में mileage होती है 17.8 km पर लिटर, और diesel में mileage होती है 24 km पर लिटर, साथ में से front में disc brakes मिलेंगे, rear में drum brakes मिलेंगे, इसका turning radius minimum है 5.3 meters का, साथ इसके अंदर alloy wheels base model से ही मिलते हैं, और upper models में 16 inch के alloy wheels मिलते हैं, और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको गुजारश करूँगा कि प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए, जिससे हमारा हौसला बढ़ता है, और हमारी इस चैनल की भी थोड़ी का रख्तिव होती है, और चलिए आब आगे वीडियो मे तो इसका सबसे पहला variant है V, जिसका petrol में price है 10.94 lakhs, जिसके अंदर automatic में अपग्रेट करेंगे, तो price हो जाएगा 12.24 lakhs, जोकि 1,30,000 रुपे महंगा होगा, और अगर आप डीजल में लेना चाहते हैं, तो जिसका price है 12.44 lakhs, और इसके अंदर कोई automatic का version नहीं आता है, इसी के स साथ बहुत सारे safety features और बहुत सारे comfort features इसके अंदर available हैं, आपको base model से ही, first start करते हैं, इसके अंदर 4 airbags मिलेंगे, दो आगे की तरफ, दो पीछे की तरफ, साथ में इसमें tire pressure monitoring system भी मिलता है, और child seat anchor points के साथ, साथ आपको seat belt warning system भी मिलता है, अगर आप seat belt नहीं लगाएंगे और इसके अंदर ABS, EBD, brake assist, ESP, electronically stability control, और साथ ही hill hold control और traction control जैसे बड़े और premium features जो की safety के लिए बहुत important है, वो सभी आपको इसके अंदर available मिलते हैं, साथ ही इसके अंदर engine immobilizer और central locking भी मिलेगी, जो की keyless entry के साथ मिलती है, इसी के साथ इसमें speed sensing door locks में मिलेंगे, और comfort features में आ AC blower और vent भी available है, और इसके अंदर vanity mirror भी मिलता है, जो की sun visors के उपर होता है, और driver और co-driver दोनों के लिए ही available होगा, साथ में इसमें reverse parking camera मिलता है, guidance के साथ, और साथ ही parking sensor की भी सुविदा मिलेगी, और इसके अंदर cruise control जो की बहुत important होता है, जो की long trip पे आपको बहुत help करत है, वो भी मिलता है, साथ इसमें headlight और ignition on reminder भी होगा, अगर आप headlight on करके छोड़ के चले जाए, तो वो remind कराया गा, साथ ही आपको इसमें keyless start stop का button भी मिलता है, और इसके अंदर आपको tilt and telescopic steering adjustment भी मिलेगा, इसके अंदर 12 volt power outlets मिलते हैं, जो की total 3 हैं, जो की पूरे कवार मे अलग अलग जगा पे मिलेंगे आपको, साथ में इसके अंदर driver armrest मिलता है, जिसके अंदर storage भी available है, और dual tone interiors के साथ कमाल के लगती है ये अंदर से, साथ ही में इसमें rear armrest मिलता है, जिसके अंदर cup holders भी मिलेंगे आपको, और front and rear headrest भी इसके अंदर available है, साथ में इसमें front and rear power windows है जो की one touch up and down feature के साथ आएंगे driver side के लिए साथ इसके अंदर electrically adjustable and retractable body colored ORBM में मिलते हैं जिसके साथ आपको turn indicators भी मिलेंगे इसी के ऊपर साथ इसमें rear defogger मिलता है और interior door handles आपको chrome में मिलेंगे जो की बहुत अच्छे लगते हैं साथ इसमें front and rear door pockets भी होंगे जिसमें अंदर आप समान रख सकते हैं और इसी के साथ आपको मिलता है electric tailgate release boot lid opener जिससे कि आप बटन दबाएंगे और आपका boot खुल जाएगा आगे इसके अंदर application based features है technology में भी काफी improvement मिला है Alexa compatibility मिलती है इसके साथ साथ ही इसमें remote car lock unlock भी feature मिलेगा आपको application based ही साथ में आप emergency call भी कर सकते हैं अगर आप कभी फस जाते हैं तो साथ इसके अंदर find my car option मिलेगा आप app से ही अपने car को ढूंड सकते हैं अगर वो कहीं गुम हो गई है या फिर किसी और वज़े से दूर है आप से और इसके अंदर remote car light flashing and honking भी होगा अवेलेबल जो कि application based है अगर आप parking में उसे ढूंडने में असानी होगी आपको साथ में remote AC का on off का भी version मिलेगा आपको जो कि application based ही होगा और यह सिर्फ और सिर्फ automatic version में available है जिसे कि आप AC को पहले से ठंडा करके रख सकते हैं over the air updates मिलता है इसके अंदर जिसे कहते हैं आपकी system को update होता रहेगा वो internet से जिसे कि आपको नई नई चीज़े और भी update में मिलेगी साथ में vehicle status भी मिलता है आपको application based ही जिसे कि आप अपने vehicle की तमाम status को भी चेक कर सकते हैं इसके अंदर gear indicator भी मिलेगा जो कि सिर्फ automatic version में available है साथ में इसमें आप ऐसी भी चीज़ एड़ हो गई है जो कि पहले नहीं थी पर crucial है android auto and apple carplay जो कि integrated in dash music system के साथ आती है जिसके अंदर touch screen display भी मिलेगा आपको जिसके अंदर चार speaker और USB aux का भी system मिलता है आपको साथ में इसमें bluetooth भी है जो कि phone connectivity के साथ साथ audio connectivity भी देता है आपको और AM FM की भी सुवधा मिलती है आपको steering mounted controls में मिलेंगे आपके और उसी के साथ इसको compliment करेगा voice command system इसी के साथ final LED daytime running lights मिलती है इसके साथ आपको halogen fog lights मिलती है आपको और halogen projector headlights मिलेंगे आपको साथ में follow me headlamps की भी सुवधा मिलती है जिससे कि अगेन आपको parking में धूणने में आसानी होगी और LED tail lights और front and rear cabin lamps की भी features के अंदर है अब इसका next version है VX जिसका petrol में price है 12.3 lakh रुपीज जो की पिछले variant से 1,36,000 रुपे महंगा है जिसमें automatic upgrade करते हैं तो इसका price हो जाता है 13.6 रुपीज जो की अगेन 1,30,000 रुपे महंगा है और अगर डीजल में लेना चाहते हैं तो 13.8 लाक है जो की सिर्फ manual gearbox के साथ आता है इसके अंदर features upgrade आपको मिलते हैं पिछली variant में 4 airbags है इसमें 6 airbags मिलते हैं दो curtain airbags इसके अंदर add हो जाते हैं driver और passenger के अलाबा साथ इसके अ IRBM में anti glare mirror में मिलता है जो की electronically adjustable है और साथ में आपको leather wrapped steering wheel मिलेगा leather wrapped gear knob भी मिलता है और इसके अंदर एक खास feature जो की इंडिया में बहुत पसंद किया जाता है sunroof और moonroof का भी इसके अंदर availability होगी जो की electrically adjustable है साथ में automatic headlamps है यानि कि अंधेरा होने पे अपने आप headlamps on हो तो इसके अंदर 6 speaker का upgrade मिलता है audio system में और साथ इसके अंदर remote AC on off का भी version मिलेगा जो की application based होगा बट यह सिर्फ और सिर्फ और automatic में available होगा और इसके अंदर alloy wheels diamond cut 16 inch के हो जाएंगे जो की पिछले variant में 15 inch के थे अब इसका top and final variant है ZX जिसका petrol में price है 13.19 lakh जो की पिछले variant से 89,000 रुपीज मेंगा है और इसमें automatic upgrade करते हैं तो 14.49 lakh का हो जाता है जो की again 1,30,000 रुपीज मेंगा है अगर आप diesel में जाना चाहते हैं तो 14.69 lakh की मिलेगी आपको जो की सिर्फ manual gearbox के साथ मिलती है पिछले बताए सारे features के साथ साथ आपको ये upgrade मिलते हैं जो की है leather seat upholstery यानि की सारी सारी leather cover की साथ आपको seat मिलेंगी और front seat back pockets में मिलते हैं साथ ही आपको one touch up and down का जो feature होता है windows में वो सारे windows के अंदर मिलेगा साथ ही इसके अंदर chrome exterior door handles मिलते हैं और manual rear windshield blind मिलता है जिससे की आप धूप से आराम से पीछे बैठे हुए बच सकते हैं इसके अंदर LED headlights और LED fog light भी आपको इसके अंदर add हो जाते हैं उमीद करता हुए ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और Honda City के बारे में बहुत सारी बाते पता चली होंगी और इससे भी हम आगे comparison करने वाले हैं Hyundai Verna का और भी इस SUV की जगह Honda City को लेना प्लीज कमेंट सो अपना जरूर बताईएगा मैं जाद से जादा कोशिंस के आंसर करने के कोशिश करूगा और फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ आभी के लिए जिलाल गुट बाई गुट लग और सेव ट्राइग